हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग देखने जा रहे हैं हमारी जो नेशनल और international awards की जो सीरीज़ है, उसी में कुछ नेक्स्ट अवार्ड हम लोग देखेंगे, जिनमें हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे Jnanpith अवार्ड, Vyas samman, saraswati samman, Dadasaheb Phalke अवार्ड और Dadasaheb Phalke international film festival award. इन सब के बारे में हम इनका पास्ट डिस्कस करेंगे और अभी जो इनका करंट अफेयर है 2021 में वो डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम लोग Jnanpith अवार्ड से पहले स्टार्ट करेंगे। तो, तो देखिए Jnanpith अवार्ड जो है ये कौन देता है? तो भारतीय Jnanpith देती है और हर साल देता है। लिटरेचर से रिलेटेड है ये। किससे, किस फील्ड से रिलेटेड है? लिटरेचर से रिलेटेड है। अब भारतीय Jnanpith के बारे में जान लो। भारतीय Jnanpith जो है ये 1944 में इसका स्थापना हुई थी और इसकी स्थापना किन्होंने की थी? तो साहू शांति प्रसाद जैन ने की थी। साहू शांति प्रसाद जैन, इन्होंने भारतीय Jnanpith की शुरुआत की थी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। अब देखिए जो Jnanpith अवार्ड है वो 1961 में एस्टाब्लिश किए गए थे। जो भारतीय Jnanpith है इसकी स्थापना 1944 में हुई थी, लेकिन जो Jnanpith अवार्ड है इनकी स्थापना 1961 में हुई थी। और ये जो अवार्ड थे फर्स्ट टाइम दिए कब गए थे? तो 1965 में फर्स्ट टाइम दिए गए थे, याद रखना। स्थापना 1961 में हुई और 1965 में फर्स्ट टाइम दिए गए थे। अब देखिए ये किनको दिया जाता है? मैंने बोला लिटरेचर से रिलेटेड है, तो जो इंडियन राइटर्स हैं, भारतीय राइटर्स हैं, उनको दिया जाता है। और किस में दिया जाता है? जो इंडियन लैंग्वेजेज हैं, इंडियन लैंग्वेजेज जैसे आपके जो एट्थ शेड्यूल में जो 22 लैंग्वेजेज हैं वो हैं, प्लस इसमें इंग्लिश और है, इंग्लिश को भी ऐड किया गया है। इंडियन लैंग्वेजेज प्लस इंग्लिश में जो भी इंडियन राइटर लिखेगा, फॉरेनर राइटर्स के लिए नहीं है ये, इंडियन राइटर जो लिखेगा उसको ये अवार्ड दिया जाएगा। और ये लिटरेचर का सर्वश्रेष्ठ अवार्ड माना जाता है, जो भारतीय लिटरेचर में जो अवार्ड मिलते हैं उनमें से। तो फर्स्ट अवार्ड की हम लोग बात करें, हमने बताया कि 1965 में फर्स्ट टाइम दिया गया। और फर्स्ट अवार्ड किसको दिया गया? जी शंकर कुरूप को दिया गया। जी शंकर कुरूप देखिए ये वाले हैं जो आपको फर्स्ट फोटो दिख रही है, जी शंकर कुरूप की है, इनको ये अवार्ड दिया गया 1965 में। किसके लिए दिया गया? तो ओडा कुजल इनकी जो रचना है, ओडा कुजल मतलब हो गया बम्बू फ्लूट, ओडा कुजल का मतलब हो गया the bamboo flute. तो जो बम्बू फ्लूट या फिर ओडा कुजल इनकी जो रचना है किसमें है? मलयालम में है। तो जी शंकर कुरूप जो थे मलयालम के राइटर थे, उनको पहला Jnanpith अवार्ड 1965 में मिला। अगर वुमेन में हम लोग बात करें, महिलाओं में बात करें, तो पहली महिला राइटर कौन थी? आशा पूर्णा देवी थी, जो कि बंगाली राइटर थी और ये ज़्यादातर औरतों पे ज़्यादा लिखती थी, फेमिनिस्ट राइटर थी आशा पूर्णा देवी, जिनको 1976 में मिला, फर्स्ट वुमन है। और आशा पूर्णा देवी, ये सेकंड फोटो आपको दिख रही है, ये फेमिनिस्ट राइटर थी आशा पूर्णा देवी और इनको पहला महिलाओं में Jnanpith अवार्ड मिला था।
फिर हम लोग अगर करंट अफेयर की बात करें तो 2020 में फिफ्टी फाइव या फिफ्टी फिफ्थ Jnanpith अवार्ड मिले थे और ये किनको दिए गए? अक्कितम अच्युतम नंबूतरी को दिए गए थे। अक्कितम अच्युतम नंबूतरी, और इनकी जो ट्वेंटी ट्वेंटी में इनकी डेथ भी हो चुकी है, एक्सपायर हो चुके हैं। और ये मलयालम के राइटर थे अक्कितम अच्युतम नंबूतरी, बाद मतलब इनको दिया गया था। कौन सा Jnanpith अवार्ड? फिफ्टी फिफ्थ। और फिफ्टी फोर की हम लोग बात करें तो अमिताभ घोष को दिया गया था, और ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? क्योंकि इंग्लिश का पहला अवार्ड इन्हीं को मिला है, इनसे पहले कोई ऐसा राइटर नहीं है जिनको इंग्लिश में Jnanpith अवार्ड मिला है। तो अमिताभ घोष को इंग्लिश का पहला Jnanpith अवार्ड मिला है और फिफ्टी फोर्थ मिला, और कब मिला है? ट्वेंटी नाइनटीन में, दो हज़ार उन्नीस में। तो देखिए ये आपके पास जी शंकर कुरूप हो गए, आशा पूर्णा देवी होगी, और ये अक्युतम अच्युतम नंबूतरी हो गए। इन तीनों की हमने बात कर ली। अब नेक्स्ट अवार्ड देखते हैं हम लोग। अब अपने पास है Vyas samman. तो Vyas samman जो है इसकी जो बात करें हम लोग तो इसकी स्थापना 1991 में हुई, और कौन देता है इसको? के के बिरला फाउंडेशन देता है। देखिए के के बिरला फाउंडेशन तीन Awards देता है, जिनमें से एक आपका ये Vyas samman है, एक बिहारी सम्मान और एक आपका saraswati samman आता है। तो ये तीनों कौन देता है? के के बिरला फाउंडेशन। इसकी स्थापना, तीनों की स्थापना इन्होंने 1991 में की थी। अब ये किसके लिए दिया जाता है? Vyas samman जो है ये हिंदी लैंग्वेज के लिए दिया जाता है, सिर्फ हिंदी लैंग्वेज के लिए ही दिया जाएगा। जो हिंदी के जो राइटर्स हैं उनको Vyas samman दिया जाएगा। अब इसमें हम लोग देखें अगर थर्टी फर्स्ट Vyas samman की बात करें तो ये ट्वेंटी ट्वेंटी में दिया गया था, और किसको दिया गया? तो प्रोफेसर शरद पगारे, जिनके फ़ोटो आपको दिख रही है, ये प्रोफेसर शरद पगारे हैं, इनको थर्टी फर्स्ट Vyas samman ट्वेंटी ट्वेंटी दिया गया। किसके लिए दिया गया? उनका जो नोवेल है पाटलिपुत्र की साम्राज्ञी, पाटलिपुत्र की साम्राज्ञी ये हिंदी में लिखा हुआ है क्योंकि हमें पता है कि हिंदी लैंग्वेज के लिए ही Vyas samman दिया जाता है। तो पाटलिपुत्र की साम्राज्ञी के लिए शरद पगारे को थर्टी फर्स्ट Vyas samman दिया गया। इसमें इतना ही ध्यान रखो। नेक्स्ट है फिर saraswati samman. तो मैंने बताया कि आपका के के बिरला फाउंडेशन जो है वो तीन अवार्ड देता है, Vyas samman हो गया, saraswati samman हो गया और बिहारी पुरस्कार हो गया। तो saraswati samman जो है इसकी स्थापना भी 1991 में हुई और के के बिरला फाउंडेशन देता है, जिसका हेडक्वार्टर या फिर के के बिरला फाउंडेशन कहाँ एस्टाब्लिश है? दिल्ली में एस्टाब्लिश है ये। अब ये saraswati samman किस में देते हैं? देखो Vyas samman तो सिर्फ हिंदी के लिए दिया जाता है, saraswati samman अपने 22 लैंग्वेजेज जो कि एट्थ शेड्यूल में है भारत के, उनके लिए दिया जाता है। ध्यान रखना, Jnanpith अवार्ड तो भारतीय लैंग्वेज प्लस इंग्लिश के लिए भी था, लेकिन saraswati samman सिर्फ 22 languages of India listed in the eighth schedule of the constitution of India. अब इसमें 15 लाख रुपए दिए जाते हैं।
पंद्रह लाख इसमें दिए जाते हैं। पहला saraswati samman किनको दिया गया था? तो हरिवंश राय बच्चन को दिया गया था पहला saraswati samman. और किसके लिए दिया गया था? उनकी ऑटोबायोग्राफी है जिसके चार वॉल्यूम हैं। उन वॉल्यूम्स का क्या नाम है? पहला है क्या क्या भूलूं क्या याद करूं, पहला है क्या भूलूं क्या याद करूं। दूसरा है नीड का निर्माण फिर, नीड का निर्माण फिर, नीड मतलब घोंसला। बसेरे से दूर तीसरा पार्ट है। चौथा पार्ट है इसका दस द्वार से सोपान तक। ये इनके चारों पार्ट हैं। किसके हैं? हरिवंश राय बच्चन की ऑटोबायोग्राफी है। अगर हम लोग करंट अफेयर की बात करें तो 2020 में शरण कुमार लिम्बाले को सनातन, जो कि इनका मराठी लैंग्वेज में लिखा हुआ है सनातन, उसके लिए शरण कुमार लिम्बाले को saraswati samman मिला है। और ये फोटो शरण कुमार लिम्बाले जी की है, जिनको सनातन के लिए saraswati samman मिला है 2020 में। अब हम लोग बात करें Dadasaheb Falke अवार्ड, ये वेरी इंपॉर्टेंट अवार्ड है सिनेमा के लिए, सबसे बेस्ट अवार्ड माना जाता है भारत में सिनेमा के लिए Dadasaheb Falke अवार्ड। तो ये जो है कौन देता है? डायरेक्टरेट ऑफ फिल्म फेस्टिवल्स देता है। डायरेक्टरेट ऑफ फिल्म फेस्टिवल्स किसके अंडर आता है? तो ये ministry of information and broadcasting के अंदर आता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी एक तरह से कि Dadasaheb Falke पुरस्कार देता है डायरेक्टरेट ऑफ फिल्म फेस्टिवल, ये किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है? तो ये ministry of information and broadcasting के अंडर आता है। अब इसमें क्या-क्या दिया जाता है? तो एक तो स्वर्ण कमल दिया जाता है, स्वर्ण कमल मतलब गोल्डन लोटस जो कि इसका मेडेलियन है, और इसमें एक शॉल दी जाती है और कैश प्राइज दिया जाता है इसमें दस लाख रुपए Dadasaheb Falke अवार्ड में। अब देखिए जो फर्स्ट टाइम जो अवार्ड दिया गया था Dadasaheb Falke, वो कब दिया गया था? तो 1969 में दिया गया था। और फर्स्ट अवार्ड दादा साहेब जिसको मिला था वो किसको मिला? देविका रानी को। यह आपके सामने फोटो है देविका रानी की, जो इंडियन एक्ट्रेस थी, और इनको पहला Dadasaheb Falke अवार्ड दिया गया 1969 में। ध्यान रखना 1969 में देविका रानी को। अब अगर करंट अफेयर की हम लोग बात कर ले इसमें, तो 2021 में fifty first Jnanpith Dadasaheb Phalke award किसको मिला है? रजनीकांत को मिला है। रजनीकांत को मिला है fifty first Dadasaheb Phalke award. और अमिताभ बच्चन को पूछ ले तो fiftieth Dadasaheb Phalke award 2020 में अमिताभ बच्चन जी को दिया गया है। अब देखो इससे ही मिलता जुलता एक और अवार्ड है, मैंने इसके साथ ही लगाया वो ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो आगे। ये है Dadasaheb Phalke international film festival award. अच्छा, कुछ चीज़ें मैं यहाँ पे डिस्कस करना चाहूँगा, जैसे दादा साहेब फाल्के जी जो हैं इनके बारे में बात करनी है। यहाँ फाल्के हैं दादा साहेब फाल्के, तो इनको इंडियन जो, अ, फिल्म इंडस्ट्री है उसका पितामह बोला जाता है, मतलब father of, father of Indian cinema बोला जाता है, फादर ऑफ इंडियन सिनेमा इनको बोला जाता है दादा साहेब फाल्के को। और इन्होंने ही भारत की जो पहली फीचर फिल्म थी, फुल लेंथ फीचर फिल्म, कौन सी? राजा हरिश्चंद्र।
राजा हरीश चंद्र। वो किसने बनाई थी? Dadasaheb Falke जी ने बनाई थी और इसीलिए इनको भारतीय सिनेमा का पितामह बोला जाता है या बोल दो फादर ऑफ इंडियन सिनेमा बोला जाता है और इनके नाम पर ये अवार्ड चलाए गए हैं। तो अगर हम Dadasaheb Phalke international film festival award की बात करें तो 2021 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड तानाजी को दिया गया, जो कि आपके सामने फ़ोटो लगी हुई है तानाजी फिल्म की। इसमें आपके अजय देवगन है, यहाँ सैफ अली खान है। तो तानाजी फिल्म को बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला। बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसको मिला? अक्षय कुमार को मिला। किसके लिए? लक्ष्मी फिल्म के लिए मिला है। और बेस्ट एक्ट्रेस की बात करें तो दीपिका पादुकोण है, छपाक फिल्म के लिए इनको बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला। और क्रिटिक बेस्ट एक्टर किसको मिला? सुशांत सिंह राजपूत को मिला। देखो ये क्यों मैंने लगाया यहाँ पे क्रिटिक बेस्ट एक्टर का, क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत एक्सपायर हो चुके हैं, उन्होंने आत्महत्या कर ली थी या जो भी रीज़न था उनकी मौत के पीछे हम लोग नहीं जानते। तो सुशांत सिंह राजपूत जो हैं उनको क्रिटिक बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है। किसके लिए मिला है? दिल बेचारे के लिए। तो ये हमारे ये कुछ Awards थे। I hope आपको ये समझ में आए होंगे। रिवाइज करिए इनको और इनसे जितनी इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट थी मैंने यहाँ पे शेयर की है। Thank you so.